इस भागती दौड़ती दिल्ली में आज किसी के पास समय नहीं है। ये शहर दिल्ली प्राचीन काल से आज तक कई घटनाओं और ऐतिहासिक चीजों का साक्षी बना है। इस शहर ने अपने अंदर बहुत से रहस्य छुपाए हुए हैं जो शायद ही कभी कोई जान पाएगा। जो किला कभी फिरोजशाह तुगलक की आंखों का तारा हुआ करता था, आज वह दिल्ली में खंडहर पड़ा हुआ है। आज भी हजारों रहस्यों को इस किले ने संचित करके रखा हुआ है। यहाँ हर कोई जाने से डरता है क्योंकि यहाँ सारे तर्क खत्म हो जाते हैं और फिर शुरू होती है ऐसा आस्था जिसमें लोग मानने लगे हैं कि दिल्ली के इस किले में जिन रहते हैं। कहते हैं कि इस टूटी फूटी इमारत के पीछे एक जमाने में बेहद क्रूर सजा दी जाती थी उन लोगों को जो लोग राजा से बगावत करते थे, और आज भी लोग मानते हैं कि वो लोग मरने के बाद भी आज जिन के रूप में वहां पर मौजूद है। रात को जो कोई इस किले में जाता है, अगली सुबह उसकी लाश ही यहाँ मिलती है। रहस्यमयी तरीके से यहाँ मिलने वाली लाश इतनी बुरी तरीके से पाई जाती है कि मानो उसे रात में किसी ने बेहद निर्दयता से मौत के घाट उतारा है। इस किले के अंदर एक बावड़ी मौजूद है, उसमें आज भी पानी भरा रहता है, लेकिन सरकार ने इस बावड़ी बंद कर दी गई है। लोगों को मानना है कि इस बावड़ी का पानी पीने वाला कोई जिंदा नहीं बच पाया है। इस बावड़ी का रहस्य सुझाने के लिए इसके पानी को जब शोध करने के लिए भेजा गया तो उसमें ऐसा कुछ नहीं निकला जिससे कि इंसान की मौत हो जाए। फिर ऐसा क्या था इस बावड़ी में जो इसका पानी पीने से आदमी की मौत हो जाती थी? किंवदंतियों के अनुसार इस खंडहर में हर रात एक ऐसी शक्ति आती है जिसे देखने वाला या तो अंधा हो गया या फिर उसकी मौत हो गई। इस खंडहर के गार्ड और केयरटेकर ये बात मानने को तैयार नहीं कि यहाँ किसी तरीके की कोई शक्ति मौजूद है। वहीं लोग इस खंडहर में पैर रखने से भी कांपते हैं।